हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका GK with Azim YouTube channel में। दोस्तों, अगला आज का टॉपिक है कोशिका का दूसरा भाग। उस वाले में पैंतीस सवाल हुए थे, अब इसमें पैंतीस सवाल होंगे और उसमें दो सवाल छूट गए थे, सोलह और पंद्रह और सोलह वाले, मैंने उनको भी इसमें इंक्लूड किया है। ठीक है, तो आज हम लोग बचा हुआ जो पैंतीस सवाल और है उसको हम देख लेंगे। कोशिका से जो मैंने क्वेश्चन कराए हैं, अगर आप उसे कर लेते हैं याद तो आपके ज़्यादातर कोशिका से संबंधित सवाल हल हो जाएंगे। ऐसे कोशिका की बात करें तो ये बिल्कुल एक, एक अलग ही सब्जेक्ट ही है, विज्ञान ही है अलग से, और इससे बहुत सवाल आते हैं। लेकिन मैं आपको वही सवाल इसमें ले आया हूँ, चाहे video में बताया हूँ, जो आपके परीक्षा में पूछे गए हैं। तो चलिए करते हैं शुरू वहीं से जहाँ से ख़त्म हुआ था। राइबोसोम के अवसादन गुणांक का मात्रक है माइक्रोग्राम, स्वेडबर्ग, फर्मी या एंगस्ट्राम। इसका ऑप्शन पैंतीस का बी सही होगा, स्वेडबर्ग। स्वेडबर्ग जो होता है वो राइबोसोम्स का क्या होता है, ये सबसे छोटी कोशिकांग भी है, इसका प्रतीक होता है एस, इसीलिए यह सत्तर एस और अस्सी एस प्रकार के ये होते हैं। ठीक है, इसलिए ये दो ही टाइप के होते हैं, सत्तर एस और अस्सी एस प्रकार के होते हैं, और इसका मात्रक होता है स्वेडबर्ग। आगे, राइबोसोम की संरचना किससे हुई होती है? RNA plus protein, DNA plus RNA, DNA plus protein, protein plus वसा। छत्तीस का जो होगा वो ए सही होगा, आरएनए प्लस प्रोटीन। सैंतीसवां सवाल है, किसे कोशिका की आत्मघाती थैली कहते हैं? राइबोसोम को, लाइसोसोम को, ऑक्सीसोम को या सेंट्रोसोम को? सैंतीस का बी सही होगा, लाइसोसोम को। लाइसोसोम की खोज की थी डी डुबे ने और इसका ऑप्शन होगा बी लाइसोसोम। लाइसोसोम्स को आत्मघाती थैली कहते हैं। क्यों? क्योंकि जब कोशिका में कोई भी आ, हानिकारक पदार्थ, जीवाणु या विषाणु जब घुसते हैं तो कोशिका में यह जो थैली होती है फट जाती है और इसमें अम्लीय इंजाइम होते हैं जो बहकर पूरी कोशिका को जला देते हैं, इसलिए वो कोशिका ही क्या हो जाती है, नष्ट होती है। जैसे हमारा अगर यहाँ पे कहीं कट जाए हाथ पर तो हम देखते हैं कुछ दिनों बाद वो हिस्सा काला होके कड़ा होके उखड़ जाता है। इसी के कारण है ये लाइसोसोम के कारण, इसलिए इसको आत्मघाती थैली भी कहा गया है। अड़तीसवां सवाल, कोशिका भित्ति का निर्माण किससे किससे होता है? काइटिन से, सेलुलोज से, प्रोटीन से या डी ए, ए और बी दोनों। इसका ऑप्शन डी सही होगा, ए और बी दोनों। देखिए कोशिका भित्ति पादप जो होते हैं जितने, देखिए कवक जो होगा वो कवक का कोशिका भित्ति जो होगा वो काइटिन का बना होगा, काइटिन का बना होगा। और इसको छोड़ के जो भी पादप हैं उनका जो होगा वो सेलुलोज का बना होगा। सेल्यूलोज, सेल्यूलोज क्या है? पॉलीमर है, शर्करा का। किसका है? शर्करा का पॉलीमर है। और ये हम लोग को जो रुई होती है उसमें वो सत्तर प्रतिशत तक ये मिलता है सेलुलोज। ठीक है, तो इसको इसे भी जानिए। उनतालीसवां सवाल है, लाइसोसोम में कितने प्रकार के एंजाइम भरे होते हैं? दस, पचास, चौबीस या तीस? चौबीस प्रकार के। इसका ऑप्शन जो होगा सी सही होगा, लाइसोसोम में चौबीस प्रकार के एंजाइम भरे होते हैं। चालीसवां, कोशिका का इंजन किसे कहते हैं? राइबोसोम को, लाइसोसोम को, ऑक्सीसोम को या सेंट्रोसोम को? चालीसवां का ऑप्शन जो होगा ए सही होगा, राइबोसोम को, क्योंकि ये लगातार एमिनो अम्ल की मदद से प्रोटीन का निर्माण करता रहता है। क्लोरोफिल का हरा रंग किसके कारण होता है? क्लोरोफिल का हरा रंग किसके कारण होता है? Magnesium ion, calcium ion, zinc ion या पोटेशियम आयन। ये जो इस पे प्लस जो बने हुए हैं, जैसे कैल्शियम पे प्लस बना हुआ है, ठीक है, पोटेशियम प्लस, ये आयन है, ये ये प्लस टू या इस तरह बना रहता है, इनके आयन है ये, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन जो होगा बयालीस का वो ए सही होगा, एम जी पे प्लस टू यानी मैग्नीशियम आयन के कारण जो होते हैं वो आ, ये हरे होते हैं क्लोरोफिल, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण की अप्रकाशिक अभिक्रिया कहाँ पर होती है? प्रकाश संश्लेषण की अप्रकाशिक अभिक्रिया कहाँ पे होती है? तो ग्रेनम में, स्ट्रोमा में, माइटोकॉन्ड्रिया में, सभी में। इसका तिरालीस का ऑप्शन बी सही होगा, स्ट्रोमा में। और ग्रेनम या ग्रेना, इसमें प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशिक अभिक्रिया होती है। अगर आप कहेंगे तो मैं प्रकाश संश्लेषण के बारे में तो मैंने हमेशा बताया है, लेकिन अगर आप कहेंगे तो मैं इसके लिए एक अलग से video बना दूंगा। अगर कमेंट आप करें, अगर आपको जानना है तो मैं अलग से इस पर भी एक video बना दूंगा। छियालीसवां, लवण लवक लवक कितने प्रकार के होते हैं? तीन, दो, चार या पाँच? तीन प्रकार के होते हैं लवक। कौन कौन से होते हैं लवक? रंगहीन लवक या अवर्णी लवक, वर्णी लवक और हरित लवक। रंगहीन को ही ल्यूकोप्लास्ट, वर्णी को क्रोमोप्लास्ट और हरित लवक को क्लोरोप्लास्ट कहा गया है। तीन टाइप के ये होते हैं लवक। हरित हरित लवक के कारण ही पौधों का रंग हरा होता है, पत्तियों का रंग या तनों का रंग, और उसमें पाए जाने वाले और हरित लवक का हरा रंग क्लोरोफिल के कारण होता है और क्लोरोफिल का हरा रंग मैग्नीशियम आयन के कारण होता है, मैग्नीशियम आयन के कारण होता है, ये आप भूलेंगे नहीं, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन और ये लवक हैं, इसके बारे में आगे देखेंगे।
किस लवक के कारण फलों एवं फूलों का को पीला रंग प्राप्त होता है? लाइकोपिन के कारण, कैरोटीन के कारण, एंथोसाइनिन के कारण, जेंथोफिल के कारण। ये सवाल बहुत बार आया है, तो इसका ऑप्शन जो होगा डी होगा, जेंथोफिल के कारण। सवाल, किस लवक के कारण फलों एवं फूलों को नारंगी रंग प्राप्त होता है? लाइकोपिन के कारण, कैरोटीन के कारण, एंथोसाइनिन के कारण या क्लोरोफिल के कारण? तो का बी होगा कैरोटीन के कारण जो होता है फल एवं फूलों को नारंगी या गुलाबी या हल्का लाल रंग होता है प्राप्त कैरोटीन के कारण। कैरोटीन एक प्रोटीन भी है। किस लवक के कारण फल एवं फूलों को लाल रंग प्राप्त होता है? लाइकोपिन के कारण, कैरोटीन के कारण, एंथोसाइनिन के कारण या क्लोरोफिल के कारण? लाइकोपिन के कारण। लाइकोपिन के कारण चटक लाल रंग होता है। पचासवां, जैसे टमाटर वमाटर जो होते हैं, किस लवक के कारण फल एवं फूलों को बैंगनी रंग प्राप्त होता है? लाइकोपिन के कारण, कैरोटीन के कारण, एंथोसाइनिन के कारण या जेंथोफिल के कारण? एंथोसाइनिन के कारण। इसका ऑप्शन सी सही होगा, एंथोसाइनिन के कारण फूलों को खास तौर से जो होता है वो बैंगनी रंग होता है प्राप्त, पर्पल कलर। ठीक है। किस लवण में भोजन का संचय होता है? ल्यूकोप्लास्ट में, क्रोमोप्लास्ट में, क्लोरोप्लास्ट में या सभी में? इक्यावन का होगा ए सही होगा, ल्यूकोप्लास्ट में। ल्यूकोप्लास्ट में क्या होता है? भोजन का संचय होता है और यह तीन टाइप के होते हैं। देखिए, जहाँ प्रकाश पड़ता है वहाँ पर वर्णी लवक या हरित लवक होंगे। ठीक, जहाँ पर प्रकाश नहीं पड़ेगा, जैसे जड़ हो गए या बंद बीज हो गए, वहाँ पर ल्यूकोप्लास्ट होगा, यानी अवर्णी लवक या रंगहीन लवक वहाँ पे होंगे। और इसका प्रमुख कार्य होता है भोजन का संचय करना। ये तीन टाइप के होते हैं, इमाइलोप्लास्ट होते हैं, इलाइयोप्लास्ट होते हैं और प्रोटीनोप्लास्ट होते हैं। इमाइलोप्लास्ट में क्या होता है कि यहाँ पर स्टार्च का संचय होता है, जैसे खासतौर से आलू। ठीक है, इमाइलोप्लास्ट इलायोप्लास्ट में क्या होता है? वसा का होता है संचय होता है, जैसे अरंडी का बीज है या सरसों के बीज होते हैं, यहाँ पे ये संचित होते हैं। प्रोटीनोप्लास्ट में प्रोटीन भोजन का संचय होता है, जैसे मक्का उक्का है या सोयाबीन है, वहाँ पे संचय होता है। वर्णी जो होते हैं लवक, मैंने बताया कि एंथोसाइनिन है, एंथोफिल है, लाइकोपिन है, कैरोटीन है, इनके द्वारा फल एवं फूलों को रंग प्राप्त होता है। इससे वो भंवरे उस पर आकर्षित होते हैं उनके फूलों पर, और परागण की क्रिया संपन्न होती है। अगर रंग नहीं होगा तो वो कीट आएंगे नहीं, जबकि हरित लवक द्वारा भोजन बनता है। इसीलिए हरित लवक को यानी क्लोरोफिल को कोशिका का रसोई घर कहा गया है। ठीक है, फिर अगला, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर अंगुलीनुमा संरचना को क्या कहते हैं? Endoplasm, cristae, chromolayer, cisternae. Mitochondria के अंदर जब आप देखेंगे ऐसे तो उंगली नुमा संरचना होती है ऐसे। इस उंगली नुमा संरचना को कहते हैं क्रिस्टी कहते हैं।
क्रिस्टी कहते हैं इसे, ठीक है, तो इसका ऑप्शन बी सही होगा। कोशिका का श्वसन स्थल कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया को, केंद्रक को, हरित लवक को या लाइसोसोम को। माइटोकॉन्ड्रिया को, इसका ऑप्शन ए सही होगा। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का श्वसन स्थल कहते हैं क्योंकि यहीं पर ऊर्जा पैदा होती है और यहीं पर ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होता है और यहीं से कार्बन डाइऑक्साइड और, और एनर्जी बाहर आती है, ठीक है। श्वसन वाला अगर आप नहीं देखें तो आप देखिए, मैंने इस पर कई बार video कई तरीके से बनाया है। सेंट्रोसोम की खोज किसने की थी? टी बावेरी, इवानोवास्की, वेंडल स्टानले या, या बाब वेडन, बावडेन। पचपन का ए सही होगा, टी बावेरी। सेंट्रोसोम का प्रमुख कार्य क्या है? भोजन का संचय, कोशिका कोशिका विभाजन, प्रोटीन का निर्माण या ऊर्जा का निर्माण। देखिए सेंट्रोसोम जो होता है वो उसका सबसे बड़ा जो काम है कोशिका विभाजन में मदद करना, तो इसका ऑप्शन जो होगा वो बी सही होगा। किसे अर्धस्वायत्त कोशिकांग कहते हैं? कोशिका भित्ति, अवर्णी लवक, माइटोकॉन्ड्रिया या हरित लवक। इसका ऑप्शन जो होगा वो सी सही होगा, माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का स्वायत्त कोशिकांग कहा गया है क्योंकि इसमें स्वयं सत्तर एस नामक राइबोसोम इसके अंदर होता है और ये प्रोटीन का निर्माण भी कर लेता है, इसलिए इसको कोशिका कोशिका पर यह पूर्ण रूप से निर्भर नहीं है, कुछ थोड़ा सा है, ठीक है। तो ये भी अच्छा सवाल था। गुणसूत्र तथा क्रोमोसोम कहाँ पर पाए जाते हैं? केंद्रक में, केंद्रिका में, रिक्तिका में, गाल्जिकाय में। इसका ऑप्शन जो होगा अंठावन का ए सही होगा, केंद्रक में। जंतु कोशिकाओं में किस कोशिकांग का अभाव होता है? कोशिका कला, कोशिका भित्ति, लवक, ए बी और सी दोनों। इसका ऑप्शन जो होगा उनसठ का वो डी सही होगा, बी और सी दोनों। कोशि जंतु कोशिकाओं में कोशिका भित्ति नहीं होती है। दूसरी, इनमें हरित लवक नहीं होता है, कोई लवक नहीं होता है इनमें। अगर ऐसा होता तो इंसान क्या होता, हरा हरा होता और धूप में ही खड़ा होकर अपना भोजन बना लेता। लेकिन एक जंतु इसका अपवाद है, उसको कहते हैं युगलीना, उसको कहते हैं युगलीना एकमात्र ऐसा जंतु अपवाद है। ये पादप और जंतु के बीच की कड़ी है, इसमें हरित लवक मिलता है, बाकी जंतुओं में नहीं। ये अपवाद है केवल युगलीना। अगर आप प्रोटोजोआ वाला video नहीं देखें तो आप जाइए देखिए, मैं मैं भी इस पर video बना चुका हूँ और कोशिका पर भी मैंने video बनाए हैं। एटीपी का अर्थ है adenosine tetraphosphate, adenosine telephosphate, adenosine triphosphate या एडिनोसिन फास्फेट। साठ का सी सही होगा, एडिनोसिन ट्राईफॉस्फेट। एडीबी का अर्थ है adenosine diphosphate, adenine diphosphate, oxy adeno phosphate या एडिनो ऑक्सी फास्फेट। ये सही होगा एडिनोसिन डाई फास्फेट। ये परीक्षा में हमेशा दोनों सवाल आते हैं, इंपॉर्टेंट सवाल है। किसको कोशिका का ऊर्जा का सिक्का कहते हैं। किसको कोशिका का ऊर्जा का सिक्का कहते हैं? एटीपी को, क्लोरोफिल को, ए एडीपी को या या माइटोकॉन्ड्रिया को। ठीक है, तो इसका ऑप्शन जो होगा ये सही होगा, एटीपी को ऊर्जा का सिक्का कहा गया है कोशिका का। दो कोशिकाओं को जोड़ने वाली संरचनाओं को क्या कहते हैं? टीलोमियर, प्लाज्मोस्मेटा, प्रोटोप्लाज्म या स्फेरोसोम। इसका ऑप्शन जो होगा चौंसठ का बी सही होगा, प्लाज्मोस्मेटा। माइटोकॉन्ड्रिया में किस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया में किस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं? सत्तर एस, अस्सी एस, नब्बे एस या सौ एस। इसका पैंसठ का ऑप्शन ए सही होगा, सत्तर एस नामक राइबोसोम्स मिलते हैं। किस अंग के कोशिका में सेंट्रोसोम का अभाव होता है? किस अंग के कोशिकाओं में सेंट्रोसोम का अभाव होता है? ऑप्शन त्वचा है, कंकाल है, न्यूरॉन कोशिका है या अग्नाशय। न्यूरॉन कोशिका है। सेंट्रोसोम का कारण है कोशिका विभाजन करके एक नई कोशिका बनाना, पर न्यूरॉन कोशिकाओं में सेंट्रोसोम नहीं होता है, इसीलिए न्यूरॉन कोशिकाएं एक बार बिगड़ जाने पर खराब होने पर पुनः बनती नहीं हैं। ठीक, तो ये आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट सवाल है। शरीर के किस अंग में कोशिकाएं तीव्र निर्मित होती हैं? आंत कोशिकाएं, जिगर की कोशिकाएं, रक्त की कोशिकाएं या सभी। तो देखिए इसका जो ऑप्शन जो होगा वो जो होगा आ, वो होगा जिगर की कोशिकाएं, ऑप्शन बी सही होगा, जिगर यानी यकृत। सबसे छोटी कोशिकांग है डीएनए, राइबोसोम, लाइसोसोम या सेंट्रोसोम। इसका ऑप्शन जो होगा बी राइबोसोम होगा। जीव द्रव की खोज किसने की थी? ये दो सवाल छूट गए थे। ठीक है, तो जीव द्रव की खोज किसने की थी? डुजार्डिन ने, पुरकिंजे ने, हेक्सेल ने या हेकल ने? डुजार्डिन ने की थी। किसके पुरानी रक्त रक्त कोशिकाएं नष्ट हो जाती हैं? किसके कारण पुरानी रक्त कोशिकाएं नष्ट हो जाती हैं? राइबोसोम के कारण, लाइसोसोम, सेंट्रोसोम या ऑक्सीसोम। लाइसोसोम के कारण होता है। ठीक है, टमाटर का लाल रंग किसके कारण होता है? सोरोफिन के कारण, कैरोटीन के कारण, लाइकोपिन के कारण, जेंथोफिल के कारण। इसका ऑप्शन जो होगा वो लाइकोपिन यानी इकहत्तर का सी सही होगा, लाइकोपिन के कारण। मिर्च का लाल रंग किसके कारण होता है? सोरोफिन के कारण, कैप्सेथिन के कारण, लाइकोपिन के कारण या कैरोटीन के कारण। इसका ऑप्शन बी सही होगा, कैप्से कैप्सेथिन के कारण। ठीक है, तो ये क्वेश्चन थे जो मैंने करा दिए। इसमें आप इन क्वेश्चन को कर लीजिए और इनके पीडीएफ आपको मिलेंगे, ये मैं कराता हूँ टाइप कहीं पर।
तो जैसे जैसे टाइप होंगे वो ई बुक बनाएगा उसका, तभी वो मुझे वो देगा। ठीक है, तो आपको इसका पीडीएफ आने वाले समय में पूरे चैप्टर जितना पढ़ा है उस सब के क्वेश्चन पचास साठ करके कई हज़ार सवाल आपको मिल जाएंगे। तो वो थोड़ा सा उसमें देर है, लेकिन आपको अंधेर नहीं है, वो मिल जाएगा। ठीक है, तो ये पूरा ये कोशिका का जो क्वेश्चन था करीब करीब हो चुका है। कुछ अगर होंगे सवाल तो आगे भी हम लोग उसको देखा जाएगा। तो ये video था कोशिका पर और इसके क्वेश्चन, कोशिका पर मैंने video बना दिए हैं दो, अगर आप उसे देखना चाहें तो देखें और ये क्वेश्चन को समझें और जानें। इसके पीडीएफ आपको भविष्य में मिलेंगे। और दूसरी चीज़, ऑनलाइन यहाँ इसलिए नहीं है टेढ़ा काम है क्योंकि मेरे यहाँ नेट की स्पीड बहुत ही धीमा है। एक video को अपलोड करने में लगभग दो दिन या पूरा दिन चला जाएगा। तो ऑनलाइन यहाँ पे फ़िलहाल संभव नहीं है। जब होगा तो मैं ज़रूर ऑनलाइन पढ़ाऊँगा, वो बहुत ही आसान होता है पढ़ाना। ठीक है, तो ठीक है, अगर आपको ये video अच्छा लगा हो तो करिएगा लाइक, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो करिएगा सब्सक्राइब। मिलते हैं फिर हम एक अगले video में, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद।